नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और अपनी तैयारी को बड़े बेहतरीन ढंग से कर रहे होंगे। आज हम आपके सामने लेकर आए हैं UPPSC 2018 सेट दो। इसका सेट एक हमने पहले करा दिया है और ये हम जो ये सीरीज लेकर आए हैं, ये लेकर आए हैं जो UPPCS या यूपीपीएससी के द्वारा क्वेश्चन पूछे गए हैं उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर 2024 तक के। इसका हमने एक सेट आपको पहले करा दिया है। आज ये सेट नंबर हो जाता है हमारा दो और ये हो जाता है 2018 में जो भी आपके लगभग 100 से और 150 के बीच में क्वेश्चन पूछे गए हैं। कितने भी हो सकते हैं, 100 भी हो सकते हैं, 150 भी हो सकते हैं, 200 भी क्वेश्चन हो सकते हैं, वो सब आपको देखने को मिल जाएंगे इसी वीडियो में। सारे जो हैं कलेक्ट किए गए हैं और बड़ा समय लगा है इनको कलेक्ट करने में और इसलिए हम इनके एमसीक्यू नहीं बना पाए हैं, तो इसलिए रिवीजन के लिए हमने इनको जो है वन लाइनर की फॉर्म में ही समाहित कर दिया है। और चलिए देर बिल्कुल नहीं करेंगे, आपका समय कीमती है और शुरू करेंगे आज का हमारा इम्पोर्टेंट वीडियो UPPSC 2018 में पूछे गए प्रश्नों का सेट। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करेंगे आज का हमारा इम्पोर्टेंट वीडियो। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारी वीडियो का आज का हो जाता है। सबसे पहला क्वेश्चन हो जाएगा, पुष्यमित्र शुंग द्वारा दो अश्वमेध यज्ञ किए गए थे, जाने के बारे में जानकारी अयोध्या लेख से मिलती है। ये पुष्यमित्र शुंग के द्वारा किए गए थे दो अश्वमेध यज्ञ। आपसे ये पूछा जाएगा अश्वमेध यज्ञ किसके द्वारा किए गए थे, तो ये किए जाते हैं पुष्यमित्र शुंग के द्वारा। और इसके जो यज्ञ किए गए थे, जो इनकी जानकारी है वो कहाँ से मिलती है, तो इनकी जानकारी मिल जाएगी आपको अयोध्या लेख से। ठीक है, वाजसनेयी शुक्ल यजुर्वेद की संहिता है। ठीक है, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है। जो वाजसनेयी है ये किस जो है वेद की संहिता है, तो वाजसनेयी हो जाती है शुक्ल यजुर्वेद की संहिता। हाथी गुम्फा का अभिलेख खारवेल शासक के बारे में जानकारी का स्रोत है। हाथी गुम्फा का जो अभिलेख है उसमें खारवेल शासक के बारे में जानकारी मिलती है। इसके बाद आ जाता है बागोर से मध्य पाषाण काल में पशुपालन के प्रमाण मिलते हैं। पशुपालन के प्रमाण कहाँ से मिलते हैं? मध्य पाषाण काल में। तो मध्य पाषाण काल में मिल जाएंगे ये बागोर से। दक्षिण भारत में समुद्रगुप्त के समकालीन नरेश थे, कौन कौन थे? तो ये हो जाते हैं अवमुक्त में नीलराज हो जाते हैं, कंची में विष्णु गोपा हो जाते हैं, कुस्तलपुर में धनंजय और पालक्का में हो जाते हैं उग्रसेन। ये मैच करने के लिए क्वेश्चन आपको दे दिया जाएगा। संस्था नाना देशी विदेशी व्यापार से संबंधित थी। संस्था हो जाती है नाना देशी और ये विदेशी व्यापार से संबंधित थी।
मध्यकालीन भारत के ऐतिहासिक स्रोतों में चकला शब्द का प्रयोग हुआ है। चकला शब्द का प्रयोग हुआ है जो मध्यकालीन भारत के ऐतिहासिक स्रोतों में, और यह सूबा तथा परगना के बीच की क्षेत्रीय इकाई हुआ करता था, लेकिन सरकार ने समानार्थी ये नहीं था। सरकार के जो समानार्थी ये बिल्कुल भी नहीं था। इसके बाद दिल्ली में पुराना किले के सामने खैरुल मंजिल नामक मस्जिद का निर्माण माहम अनगा के द्वारा कराया गया था। सारे वन लाइनर की फॉर्म में आपको क्वेश्चन दिए गए हैं। अदीना मस्जिद मालदा में, लाल दरवाज़ा मस्जिद जौनपुर में, दाखिल दरवाज़ा गौड़ में और तीन दरवाज़ा अहमदाबाद में स्थित है। ये कहाँ कहाँ स्थित हो जाएंगी मस्जिदें? अदीना मस्जिद मालदा में हो जाती है, लाल दरवाज़ा जो मस्जिद है ये जौनपुर में हो जाती है, ये कई बार पूछा जाता है जौनपुर में लाल दरवाज़ा मंदिर। दाखिल दरवाज़ा ये गौड़ में हो जाएगा और तीन दरवाज़ा जो मस्जिद है ये अहमदाबाद में स्थित हो जाती है। भगत नामावली धुरुदास की, भक्तमाल ये नाभादास की हो जाती है, कई बार पूछी जाती है भक्तमाल किसकी है तो नाभादास की हो जाती है। रसिक प्रिया केशवदास की हो जाती है और चित्रावली हो जाती है उस्मान की। ठीक है, ये रचनाएं हैं, इनसे आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और उस परीक्षा में 2018 की जो परीक्षा हुई है उसमें ये क्वेश्चन दिया गया था मैचिंग के लिए, सुमेलित करने के लिए। सुरक्षा के लिए मराठों के राजस्व के दावे को चौथ नाम से जाना जाता है। ये चौथ नाम से जाना जाता था, एक कर होता था उस समय मराठों के समय में। विनायक दामोदर सावरकर ने क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत समाज की स्थापना की थी। क्या नाम है समाज का? तो ये हो जाता है अभिनव भारत समाज, और सावरकर के द्वारा जो है इसकी स्थापना की जाती है। संथाल विद्रोह, ये भी मैचिंग के लिए दिया गया था आपका क्वेश्चन 2018 की परीक्षा में। संथाल विद्रोह हो जाता है 1855 में, कोल विद्रोह हो जाता है 1831 में, खासी विद्रोह हो जाता है 1829 में और अहोम विद्रोह हो जाता है ये 1828 में। इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि दोबारा भी इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाने की संभावना है। अब अगर संथाल क्वेश्चन, अगर संथाल विद्रोह से क्वेश्चन बनेगा वो तो क्या बनेगा, इससे ज़्यादा तो क्वेश्चन नहीं बन सकता ना था। और संथाल विद्रोह से आपसे इसका ईयर पूछा जाएगा, ये पूछा जाएगा क्यों हुआ था, किसके बीच में हुआ था, केवल ये आपसे पूछा जा सकता है। तो सबसे पहले आपको केवल यही याद रखना है, संथाल विद्रोह हो जाता है 1855 में, कोल विद्रोह हो जाता है 1831 में, खासी विद्रोह हो जाता है 1829 में और अहोम विद्रोह हो जाता है 1828 में।
लॉर्ड डफरिन ने कांग्रेस का अत्यधिक अल्पसंख्यक लोगों का प्रतिनिधित्व करने वाली संस्था कहकर उपहास किया था। ये किसके द्वारा उपहास किया गया है? तो लॉर्ड डफरिन के द्वारा किया गया था। ठीक है, कांग्रेस की स्थापना हुई थी उस समय अट्ठारह में और उस समय जो है अंग्रेज थे वहाँ पर लॉर्ड डफरिन, इन्होंने उपहास किया था कांग्रेस का, कांग्रेस के गठन का, और इन्होंने कहा था कांग्रेस जो है वो अत्यधिक अल्पसंख्यक लोगों का प्रतिनिधित्व करने वाली संस्था है। विश्व प्रसिद्ध भगवान वेंकटेश्वर यानी तिरुपति का मंदिर तिरुमाला पहाड़ियों में अवस्थित है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व सहज अध्ययन के लिए समाजवादी, गांधीवादी, उदार बौद्धिकवादी भागों में विभाजित किए जा सकते हैं। ये हो जाते हैं राज्य के नीति निर्देशक तत्व। योजना आयोग को अशोक चंद्र द्वारा भारत में आर्थिक मंत्री परिषद कहा जाता है। योजना आयोग को जो है बंद कर दिया गया है, 2015 में इसको बंद किया गया है और इसकी जो नाम है वो कर दिया गया है नीति आयोग। ठीक है, भारतीय न्यायिक व्यवस्था में जब जनहित याचिका को शामिल किया गया था उस समय भारत के मुख्य न्यायाधीश पी एन भगवती थे। कौन हो जाते हैं? तो ये हो जाते हैं पी एन भगवती, जब जनहित याचिका को शामिल किया गया था भारतीय न्यायिक व्यवस्था में। भारत के संविधान सभा की अंतिम बैठक 24 जनवरी 1950 को हो जाती है और दो दिन बाद यानी 26 जनवरी को इसको पूर्ण रूप से लागू कर दिया जाता है संविधान को। विधान परिषद को भंग नहीं किया जा सकता है पर समाप्त किया जा सकता है। ठीक है, भंग नहीं किया जाएगा लेकिन समाप्त किया जाएगा। भारत सरकार द्वारा महिला एवं बाल विकास के लिए स्वतंत्र मंत्रालय 2006 में स्थापित किए गए हैं। स्वतंत्र मंत्रालय स्थापित किए गए हैं 2006 में। लोकसभा में केंद्र शासित क्षेत्रों का सर्वाधिक प्रतिनिधित्व 20 हो सकता है। लोकसभा में हो सकता है केंद्र शासित क्षेत्रों का सर्वाधिक प्रतिनिधित्व जो केवल 20 हो सकता है। स्थानीय मेलों पर कर ग्राम पंचायतों द्वारा लगाया जाता है। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है 2018 की परीक्षा में। 2017 के राष्ट्रपति चुनाव में यूपीए के उम्मीदवार सुश्री मीरा कुमारी थी। ठीक है, ये उस समय का करंट का क्वेश्चन था और करंट के क्वेश्चन जितने भी हैं उनको सबको आपको स्किप करना है। ठीक है, करंट हम अलग से करा रहे हैं वो भी आपको देख लेना है और विद डिटेल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम केवल करंट में आपको कराते हैं। नीति आयोग के प्रथम उपाध्यक्ष अरविंद पनगड़िया थे। नीति आयोग आ जाता है 2015 में योजना आयोग के स्थान पर।
आंध्र प्रदेश भारत में भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य था। ठीक है, पहला राज्य हो जाता है आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर बनने वाला। नीति आयोग एक संवैधानेतर संस्था है, संविधानेतर संस्था है नीति आयोग। सरकारिया आयोग की संस्तुति केंद्र राज्य संबंध से संबंधित है। जो सरकारिया आयोग है ये राज्य संबंध से संबंधित है। सर्वप्रथम संसदात्मक सरकार ग्रेट ब्रिटेन में आरंभ की गई थी। सर्वप्रथम की गई थी जो संसदात्मक सरकार हो जाती है तो वो ग्रेट ब्रिटेन में आयोजित की गई थी। एक नई अखिल भारतीय सेवा के सर्जन हेतु संस्तुति करना राज्यसभा का अनन्य अधिकार हो जाता है। किसका अधिकार हो जाएगा? तो केवल राज्यसभा का ये अनन्य अधिकार हो जाएगा। भारत के संविधान के भाग दो में नागरिकता से संबंधित प्रावधान का उल्लेख किया गया है। भाग दो में किया गया है नागरिकता से संबंधित प्रावधान का उल्लेख। भारतीय संविधान में भारत की आधिकारिक भाषा से जुड़े प्रावधानों में संसद अपने सदस्यों के साधारण बहुमत द्वारा संशोधन कर सकती है। साधारण बहुमत के द्वारा संशोधन कर सकती है भारतीय संविधान में भाषा से जुड़े प्रावधानों में संसद। बिना अनुमति के साठ दिन तक संसद से अनुपस्थित होने पर किसी संसद को अयोग्य घोषित किया जा सकता है। ये दिन आपको याद रखने हैं, इन दिन से भी जो है आपके क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। राजस्थान मरुस्थल अथवा थार मरुस्थल प्लीस्टोसिन एवं अभिनव जमाव का विस्तार है। किसका विस्तार है? तो ये हो जाता है प्लीस्टोसिन और अभिनव जमाव का विस्तार। वनस्पति जलवायु का सही सूचक है, यह कथन कोपेन से संबंधित है। किससे संबंधित हो जाएगा? तो ये हो जाता है कोपेन से संबंधित। भारत में सर्वाधिक लंबी तटरेखा गुजरात की है। भारत में हो जाती है जो सर्वाधिक लंबी तटरेखा है वो हो जाती है गुजरात की। गोमती नदी को पर्यावरण प्रदूषण के कारण जैविक आपदा नदी घोषित किया गया है। किसको किया गया है? गोमती नदी को किया गया है। गोदावरी, कावेरी, कबाम नदियां पश्चिमी घाट से निकलती हैं। ये सब निकलने वाली हैं पश्चिमी घाट से, इधर से जो है निकलने वाली हो जाती हैं। केरल इलायची और काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक हो जाता है। कौन हो जाता है काली मिर्च का और इलायची का? तो केरल हो जाता है इलायची और काली मिर्च का सबसे बड़ा उत्पादक। अनाईमुड़ी केरल की, तारामती नागालैंड की, नंदा देवी उत्तराखंड की और दोदा बेटा तमिलनाडु की सर्वोच्च चोटियां हो जाती हैं। ये भी दिया गया था आपको सुमेलित करने के लिए क्वेश्चन।
तो सबसे पहले कौन सी पूछी गई है? अनाईमुड़ी पूछी गई है। ये कई बार जो है आपसे पूछी जाती है। अनाईमुड़ी केरल में, तारामती इंग नागालैंड में, ठीक है, नंदा देवी उत्तराखंड में और दोदा बेटा हो जाती है तमिलनाडु की सर्वोच्च चोटी। 2011 की जनगणना के अनुसार ग्रामीण एवं शहरी दोनों क्षेत्रों में शिशु लिंगानुपात हरियाणा में न्यूनतम रहा है, तो ये भी आपका हो जाता है करेक्ट। न्यूनतम पूछा जाएगा लिंगानुपात, शिशु लिंगानुपात, तो ये हरियाणा में हो जाएगा। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की ग्रामीण जनसंख्या सर्वाधिक है, ठीक है, 2011 के अनुसार ही यहाँ पर पूछे जाएंगे क्वेश्चन। महाराष्ट्र सड़कों की लंबाई में भारत में प्रथम पायदान पर है। महाराष्ट्र हो जाता है सड़कों की लंबाई में भारत में प्रथम पायदान पर हो जाता है। भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कुंचिकल जलप्रपात है। भारत का हो जाता है सबसे ऊंचा जलप्रपात, कौन सा हो जाएगा? कुंचिकल जलप्रपात हो जाएगा। काली मिर्च, काली मिट्टी को स्थानीय भाषा में रेगुर कहा जाता है। बिल्कुल ये भी कई बार क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है। रेगुर मिट्टी कहा जाता है काली मिट्टी को। क्रेब्स के अनुसार रेगुर मिट्टी अनिवार्य रूप से एक परिपक्व मिट्टी होती है। काली मिट्टी में नमी धारण करने की उच्च क्षमता भी होती है। ये क्वेश्चन भी आपसे जो है विचार करने के लिए दिया जाएगा और आपको बताना होगा कौन सा इनमें से हो जाता है करेक्ट या फिर असत्य और असत्य आपसे पूछ लिया जाएगा। हरियाणा राज्य आर्थिक दृष्टि से सबसे ऊपर है, लेकिन लिंगानुपात के आधार पर सबसे नीचे ये हो जाता है, ठीक है, ये भी करेक्ट आपका हो जाता है। हरियाणा की बात करेंगे तो आर्थिक जो दृष्टि है उसकी, उसमें हो जाता है सबसे ऊपर, लेकिन लिंगानुपात के मामले में वो सबसे नीचे पायदान पर है। दाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान हंगुल या फिर कश्मीरी स्टेग से नाम से संबंधित है। दाचीग्राम हो जाता है कश्मीर में, दाचीग्राम राष्ट्रीय उद्यान और हंगुल या फिर कश्मीरी स्टैग से संबंधित है। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कर्नाटक में है। मानस वन्यजीव अभ्यारण्य ये असम में है। ये भी मैचिंग करने के लिए दिया गया था आपका क्वेश्चन, और मैचिंग के क्वेश्चन या फिर सुमेलित के क्वेश्चन सबसे ज़्यादा दिए जाते हैं आपका समय किल करने के लिए, ठीक है, आपका समय वेस्ट करने के लिए इस तरह के क्वेश्चन दिए जाते हैं आपके एग्जाम में। पेरियार की बात करेंगे, ये केरल में हो जाता है और सिमलीपाल हो जाता है उड़ीसा में, ठीक है। ये सारे आपको याद रखने हैं, बार बार जो है आपसे ये ही पूछे जाएंगे।
चिली विश्व में आयोडीन का अग्रणी उत्पादक है। कौन है? चिली। पूरे वर्ल्ड की बात हो रही है। चिली जो है वर्ल्ड में आयोडीन के मामले में उत्पादक हो जाता है। पंपास घास के मैदान ये मिलते हैं आपके अर्जेंटीना में। हमने आपको घास के मैदान की ट्रिक बताई थी। तो पंप जो है ये पंप होता है और ये अर्जेंट होता है। तो जब साइकिल से हवा कम हो जाती है तो अर्जेंट ज़रूरत पड़ती है किसकी? पंप की। तो पंप की अर्जेंट ज़रूरत हो जाएगी आपको जब आपकी साइकिल से हवा कम हो जाएगी। ठीक है, तो इस तरह से आप इसको रिलेट करके भी याद रख सकते हैं। तो अर्जेंटीना में हो जाते हैं पंपास घास के मैदान। सोनोरन अमेरिका में हो जाएगा, तकला मकान ये चीन में हो जाएगा, कराकुरम तुर्कमेनिस्तान में हो जाएगा और गिब्सन जो है ये ऑस्ट्रेलिया में स्थित हो जाएगा। सारे आपको याद रखने हैं, ये मैचिंग करने के लिए दिए जाते हैं इसी तरह के क्वेश्चन बार बार यही दिए जाते हैं, इसीलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट भी हो जाएंगे। अगर आपने इसको इन्हीं को पढ़ लिया है तो इससे ज़्यादा जो है फिर आपसे नहीं पूछा जाएगा। सोरोकिन अमेरिका में, तकला मकान चीन में, कराकुरम तुर्कमेनिस्तान में और गिब्सन ऑस्ट्रेलिया में। स्वेज नहर के बन जाने के पश्चात भारत और यूरोप के मध्य की सामुद्रिक दूरी में 7000 किलोमीटर की कमी आई है। कितनी कमी आई है? तो 7000 किलोमीटर की कमी आई है भारत और यूरोप की सामुद्रिक दूरी में। मैकमोहन रेखा भारत और चीन के मध्य सीमा रेखा बनाती है। अगर बात करेंगे भारत और पाकिस्तान की तो वो हो जाती है रेड क्लिफ रेखा। ठीक है, अफगानिस्तान और भारत की बात करेंगे तो वहाँ हो जाती है डूरंड रेखा। इस तरह से सारी रेखाएं याद रखनी है। और एक इम्पोर्टेंट रेखा होती है, जो रेखा होती है भारत और बांग्लादेश के बीच में, इसको क्या कहा जाएगा? अगर आप जानते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। चलिए इसका जो आंसर है वो हम आपको बता देते हैं। तो उसको कहा जाता है शून्य रेखा। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये भी, शून्य रेखा इसको कहा जाता है, जो हो जाती है भारत और बांग्लादेश के बीच में। मिसिसिपी नदी के मुहाने पर पक्षी के पंजे की आकृति वाला डेल्टा बनता है। और ये जो मिसिसिपी नदी है कहाँ है? तो ये हो जाती है आपकी उत्तरी अमेरिका में। ठीक है, उत्तरी अमेरिका में ये हो जाती है मिसिसिपी। नीति आयोग भारत में गरीबी रेखा का निर्धारण करता है। कौन करता है? नीति आयोग। आयकर एक प्रत्यक्ष कर है, ये भी क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं। जनसंख्या एक प्राकृतिक वृद्धि, अशोधित जन्म दर और अशोधित मृत्यु दर का परिणाम होती है। कौन होती है? तो जनसंख्या की प्राकृतिक वृद्धि होती है। लोरेंज वक्र द्वारा आय की विषमता को मापा जाता है। लोरेंज वक्र द्वारा आय की जो विषमता है उसको मापा जाता है।
आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा जो आय की विषमता है उसको किसके द्वारा मापा जाएगा, तो वो मापा जाता है लोरेंज वक्र के द्वारा। बारहवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य ध्येय संपोषणीय वृद्धि था। संपोषणीय वृद्धि हो जाता है बारहवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य। हासिम समिति बीपीएल परिवारों की पहचान के लिए गठित की गई है। बीपीएल परिवारों की पहचान के लिए गठित की गई है हासिम समिति। सामान्य परिस्थिति में वृक्ष पत्तों की सरसराहट से 20 डीबी ध्वनि उत्पन्न करता है। कितनी डीबी? 20 डीबी ध्वनि उत्पन्न करता है सामान्य परिस्थितियों में वृक्ष के पत्तों की जो सरसराहट होती है। ध्वनि का वेग इस्पात में अधिकतम होता है। ध्वनि का वेग सबसे ज़्यादा होता है इस्पात में अधिकतम। ये साइंस का क्वेश्चन है और साइंस के क्वेश्चन भी जो है हम अपने चैनल पर करा रहे हैं। आइंस्टीन का प्रकाश विद्युत के सिद्धांत के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था। आइंस्टीन को दिया गया था प्रकाश विद्युत के सिद्धांत का इन्होंने नोबेल पुरस्कार। सौर ऊर्जा पर्यावरणीय प्रदूषण उत्पन्न नहीं करती है, ठीक है, इसलिए जो है अब सारे देश, जितने भी देश लगे हैं वो सब चल रहे हैं सौर ऊर्जा की तरफ। सौर ऊर्जा से ही जो है सभी काम करने हैं और उससे जो है प्रदूषण निम्न के रूप में होता है, यानी सबसे कम प्रदूषण होता है आपका सौर ऊर्जा के रूप में। एक्सरे मशीन का आविष्कार विल्हेम रॉन्टजन द्वारा किया गया था। यहाँ जो है आपसे खाली रोंटजन भी दिया जा सकता है, क्योंकि कई बार जो है देखा गया है रोंटजन आपको डायरेक्ट दे दिया जाएगा एक्सरे मशीन के आविष्कारक के रूप में। मीथेन प्राकृतिक गैस का मुख्य भाग है। मीथेन जो है ये प्राकृतिक गैस का मुख्य भाग हो जाता है। ग्रेफीन कार्बन का नैनो प्रतिरूप है। ग्रेफीन जो है कार्बन का नैनो प्रतिरूप माना जाएगा। धुएं में आंखों को प्रभावित करने वाला शक्तिशाली उत्तेजक पेरोक्सी एसिटाइल नाइट्रेट होता है। किसमें होता है? धुएं में होता है और आंखों को प्रभावित करता है ये, और ये शक्तिशाली होता है उत्तेजक। क्या नाम है? Peroxy acetyl nitrate. धान के खेतों से और दीमक की बॉम्बी से मीथेन गैस उत्सर्जित होती है। कहाँ कहाँ से मीथेन गैस उत्सर्जित होती है? तो ये होती है धान के खेतों से और दीमक की बॉम्बी से, ठीक है, मीथेन गैस का उत्सर्जन होता है। सिलिकॉन एक अर्धचालक है, सभी जानते हैं। भारत के विभिन्न क्षेत्रों में उत्पादित सुल्ताना, गुलाबी और काली चंपा ये अंगूर की किस्में हैं। कौन कौन सी हैं? एक सुल्ताना अंगूर हो जाएगा, गुलाबी अंगूर हो जाएगा और एक काली चंपा भी अंगूर की किस्म हो जाती है।
उद्विकास का क्रम क्या हो जाएगा? तो ये हो जाता है कवच वाले कीट आ जाएंगे सबसे पहले, उसके बाद कीट आ जाएंगे, उसके बाद सरीसृप आ जाएंगे और उसके बाद आ जाते हैं स्तनधारी। ये बायोलॉजी से जो है क्वेश्चन दिया गया है, यानी साइंस से जो है ये क्वेश्चन आपका लिया गया है। और साइंस, फिजिक्स, साइंस में जो आ जाती हैं तीन चैप्टर, फिजिक्स हो जाता है, केमिस्ट्री हो जाता है और बायोलॉजी, इनसे भी आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे तीनों से ही। स्मोक द्वितीय द्वितीय प्रदूषक है, ये भी आपको याद रखना है। जो स्मोक होता है, जो कोहरा होता है, वो द्वितीय प्रदूषक माना जाता है। पारिस्थितिकी तंत्र में सबसे अधिक प्रजातीय विविधता उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में पाई जाती है। सबसे अधिक जो प्रजातीय विविधता है वो पाई जाएगी उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में। और उष्णकटिबंधीय वर्षावन कहाँ पाए जाएंगे? तो ये आपकी भूमध्य रेखा है, इसके आसपास के जो पाए जाते हैं ये पाए जाते हैं उष्णकटिबंधीय वर्षावन। कीटों से क्या प्राप्त होंगे? तो एक रेशम हो जाता है कीटों से प्राप्त, एक शहद हो जाता है और एक आपका लाख हो जाता है। लेकिन मोती जो है ये कीटों से प्राप्त नहीं होते हैं। जलवायु परिवर्तन पर भारत के प्रथम राष्ट्रीय कार्य योजना 2008 में लोकार्पित की गई थी। जलवायु परिवर्तन पर की गई थी भारत के प्रथम राष्ट्रीय कार्य योजना। महासागरीय पारिस्थितिकी तंत्र सबसे अधिक स्थिर होता है। महासागरीय पारिस्थितिकी तंत्र सबसे अधिक स्थिर होता है। इंसिनरेटर का प्रयोग कूड़ा कचरा को जलाने के लिए किया जाता है। जो इंसिनरेटर होता है उसका प्रयोग किया जाता है कूड़े कचरे को जलाने के लिए। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं और इसी तरह के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं हर बार आपकी परीक्षाओं में। पशुओं को दिया जाने वाला दर्द निवारक डाइक्लोफिनेक भारत में गिद्धों की लगभग विलुप्त होने के लिए उत्तरदायी है। ये ये बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। जो डाइक्लोफिनेक दवाई होती है ये दी जाती है पहले पशुओं को, ठीक है, और पशुओं को जब दी जाती है और पशु मृत हो जाते हैं तो पशुओं के शरीर में मृत में भी पाई जाती है। और मृत जो पशु के शरीर होते हैं उनको खाते हैं गिद्ध, और गिद्ध जो है फिर उनको खाकर मर जाते हैं। और गिद्धों की विलुप्ति के कारण जो है ये हो जाती है डाइक्लोफिनेक दवा, जो भारत में पशुओं को दी जाती है दर्द निवारक के रूप में, ठीक है। ये भी कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। सर्वाधिक कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन देश चीन है। सर्वाधिक हो जाता है कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन देश चीन, ठीक है, ये भी इम्पोर्टेंट हो जाएगा। आंवला विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत है। आंवला हो जाता है विटामिन सी का सबसे अच्छा स्रोत।
फसली भूमि मानव जनित जीवम का एक उदाहरण है। फसली भूमि हो जाता है मानव जनित जीवम का एक उदाहरण। भारत का प्रथम national centre for marine biodiversity ये जामनगर में स्थित है। ये भारत का हो जाता है पहला सेंटर फॉर मरीन बायोडाइवर्सिटी, ये हो जाता है गुजरात के जामनगर में। विश्व जैव विविधता ये 22 मई को मनाई जाती है, इम्पोर्टेंट हो जाता है। विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 22 मई को मनाया जाता है। वनस्पति बाग स्ववासन संरक्षण रणनीति का उदाहरण नहीं है। वनस्पति बाग स्वशासन संरक्षण रणनीति का उदाहरण ये नहीं है। सूर्य के प्रकाश से पैराबैंगनी विकिरण अभिक्रिया ओजोन पैदा करते हैं। पैराबैंगनी विकिरण अभिक्रिया ओजोन पैदा करते हैं। ओजोन परत स्ट्रेटोस्फीयर में पाया जाता है। गोल्डन चावल में विटामिन ए पाया जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है ये भी आपकी परीक्षा के लिए। आपसे यही पूछ लिया जाता है कि विटामिन ए किसमें पाया जाता है। चार ऑप्शन आपको दे दिए जाएंगे, तो विटामिन ए पाया जाएगा यहाँ पर गोल्डन चावल में। और ओजोन परत जो है स्ट्रेटोस्फीयर में पाई जाती है। और स्ट्रेटोस्फीयर किसको कहा जाएगा? ये पांच परत होती हैं, ठीक है, तो स्ट्रेटोस्फीयर कहा जाता है ये समताप मंडल को, ठीक है, ये भी आपको जान लेना चाहिए। डीएनए की द्विगुणीय संरचना वाटसन तथा क्रिक के द्वारा दी गई है। वैश्विक गांव की संकल्पना का विकास परिवहन एवं संचार विकास पर आधारित है। वैश्विक गांव की जो संकल्पना का विकास है वो परिवहन और संचार के विकास पर आधारित है। डेनमार्क के प्रति गाय का दूध औसत वार्षिक उत्पादन सर्वाधिक है। डेनमार्क में हो जाता जो प्रति गाय का दूध है वो औसत वार्षिक उत्पादन में सर्वाधिक है। वर्तमान में जनसंख्या के सुखों का परित्याग किए बिना भविष्य के लिए ऊर्जा तथा अन्य संसाधनों की बचत संपोषणीय विकास हो जाता है। विश्व जनसंख्या दिवस से भी कई बार क्वेश्चन देखे गए हैं आपकी सभी परीक्षाओं में, और ये मनाया जाता है 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस। ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय एम्स्टर्डम में हो जाता है। एम्स्टर्डम इसको कहा जाता है ग्रीन पीस इंटरनेशनल का मुख्यालय। भारत सरकार द्वारा घोषित एबीसी इंडेक्स शिक्षा से संबंधित है। एबीसी इंडेक्स किससे संबंधित है? तो ये शिक्षा से संबंधित है। संयुक्त राष्ट्र के आर्थिक एवं सामाजिक मामलों के विभाग के अनुसार विश्व का कुल जनसंख्या का 55% शहरी क्षेत्रों में निवास करता है। 55% करता है शहरी क्षेत्रों में निवास विश्व की कुल जनसंख्या का। हरित गृह प्रभाव वैश्विक ताप में वृद्धि से संबंधित है। हरित गृह प्रभाव हो जाता है वैश्विक ताप में वृद्धि से संबंधित।
प्राकृतिक आपदाएं सर्वाधिक क्षति विकासशील देशों को करती है। और भोपाल गैस त्रासदी मानव निर्मित थी। मैग्रो चक्रवातों का जो प्रभाव है वो कम करते हैं। मैग्रो जो चक्रवात हैं वो प्रभाव कम करते हैं। सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं और ये सारे क्वेश्चन जो पूछे गए हैं और ये शॉर्ट तरीके से जो है हमने आपके सामने लेकर आए हैं। A brief history of time पुस्तक स्टीफन हॉकिंग द्वारा लिखी गई है। A brief history of time पुस्तक स्टीफन हॉकिंग के द्वारा लिखी गई है। मंगल ग्रह जीवन के अस्तित्व के लिए उपयुक्त हो सकता है। मंगल ग्रह हो सकता है जीवन के अस्तित्व के लिए उपयुक्त। यहाँ पूछा गया था a brief history of time, ये स्टीफन हॉकिंग के द्वारा लिखी गई है। द एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर ये संजय बारू की पुस्तक है और ये इंपॉर्टेंट हो जाती है, 2018 के आसपास की बुक है ये। उस समय ये करंट का क्वेश्चन हुआ करता था। मानव विकास सूचकांक यूएनडीपी द्वारा विकसित किया गया है। ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स इसको कहा जाता है, यानी HDI, human development index UNDP के द्वारा विकसित किया गया है। मनरेगा भारत में ग्रामीण रोजगार का सबसे बड़ा कार्यक्रम हो जाता है। मनरेगा हो जाता है भारत में ग्रामीण रोजगार का सबसे बड़ा कार्यक्रम। भारत में बाघ परियोजना 1975 में शुरू की गई थी। बाघ परियोजना शुरू की जाती है भारत में 1975 में। ठीक है, इंपॉर्टेंट हो जाता है ये क्वेश्चन। 1975 में हो जाती है बाघ परियोजना। कंगारू चूहा बिना पानी पिए सबसे लंबी अवधि तक रह सकता है। ठीक है, और ये कहाँ पाया जाता है? तो ये पाया जाता है आपका अमेरिका में। कंगारू चूहा होता है और ये दो पैरों पर चलता है कंगारू की तरह, इसीलिए इसको कहा जाता है कंगारू। आगे के जो इसके हाथ होते हैं वो थोड़े छोटे होते हैं और नीचे के पैर इसके काफ़ी लंबे होते हैं। ठीक है, इस तरह से आप इसको याद रख सकते हैं। एडेफिक मृदा से संबंधित है, जो एडेफिक है वो मृदा से संबंधित हो जाएगी। ओजोन की सर्वाधिक सांद्रता ये मिलती है आपको स्ट्रेटोस्फीयर। स्ट्रेटोस्फीयर कहा जाता है ये समताप मंडल को। ठीक है, स्ट्रेटोस्फीयर इसको कहा जाएगा। वैश्विक ऊष्मन के फलस्वरूप चक्रवात, तूफान एवं बवंडर की बारंबारता एवं प्रचंडता बढ़ रही है। नॉर्मन बोरलॉग को शांति के क्षेत्र का नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है। नॉर्मन बोरलॉग को शांति के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है। किसको? नॉर्मन बोरलॉग को।
जीवी नार्लिकर के अनुसार ज्योतिष अभी तक विज्ञान नहीं माना गया है। ज्योतिष को जो है विज्ञान नहीं माना गया है जेवी नार्लिकर के अनुसार। Supersonic cruise missile BrahMos Bharat और रूस का संयुक्त उपक्रम है। भारत और रूस का संयुक्त उपक्रम है और ये कौन सा हो जाता है? तो ये हो जाता है सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस। और चलिए दोस्तों, आज का जो हमारा Practice Set था ये था 2018 का, ये हो जाता है हमारा कंप्लीट। कल हम आपके सामने लेकर आए हैं सेट नंबर तीन और ये हो जाएगा 2017 से संबंधित। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज है और ये सीरीज है 2000, ये सीरीज है उन्नीस सौ इक्यानवे से और 2024 के क्वेश्चन की। ये वो है जो क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं और इनमें से काफ़ी क्वेश्चन जो है रिपीट होते हैं, ये आप सभी जानते हैं। तो और अगर आप चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर सकते हैं। और चलिए दोस्तों, मिलते हैं कल एक नए टॉपिक के साथ और तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।